ध्यान से देखेंगे बिल्ली। राम राम राम। कभी आपने बिल्ली के कपड़ों पर राम राम वाले काम देखे हैं? बिल्ली क्या करती है? चूहे खाती है, नॉन वेज। आज हम इसी की कहानी को पढ़ेंगे बिल्ली के बारे में। So chuhe Maar Ke. एक थी बिल्ली, वह रोजाना एक मुल्ला के घर में घुसती और मटकी में रखा घी चाट जाती। मुल्ला अपनी लंबी दाढ़ी खुजलाकर सोचते, रसोई घर में घुसकर रोजाना घी कौन चुराता होगा। एक दिन वह चोर को पकड़ने के लिए किवाड़ के पीछे छिपकर खड़े हो गए। तभी बिल्ली खिड़की के रास्ते आकर मटकी में से घी चाटने लगी। तुरंत मुल्ला जी ने डंडा उठाया और उसे मारने दौड़े। बिल्ली का सिर मटकी में था, वह घबरा कर भागी, लेकिन मटकी में से अपना सिर नहीं निकाल सकी। बिल्ली दौड़ती हुई एक खंबे से जा टकराई, मटकी फूट गई, लेकिन उसका कंठा बिल्ली के गले में ही रह गया। बिल्ली गले में कंठा लिए आगे बढ़ी। रास्ते में उसे एक कबूतर मिला। कबूतर ने पूछा, बिल्ली मौसी, बिल्ली मौसी कहाँ चली? बिल्ली बोली, तीर्थ करने। कबूतर ने पूछा, गले में यह क्या पहना है? बिल्ली ने जवाब दिया, यह तो कंठी का बाप कंठा है, मुझे मेरे गुरुजी ने दिया है, मैंने दीक्षा जो ली है। कबूतर ने पूछा, क्या मैं भी आपके साथ चल सकता हूँ? बिल्ली ने कहा, जरूर चलो, तीर्थ करने से पुण्य मिलता है। अब कबूतर ने होले से पूछ लिया, लेकिन मौसी आप मुझे मारकर खा तो नहीं जाओगी ना? बिल्ली बोली, राम राम राम, भला मैं तुम्हें कैसे मार सकती हूँ? मैं तो सन्यासीन हूँ, वरना गले में यह कंठा क्यों डालती, तीर्थ के लिए क्यों निकलती? कबूतर को तसल्ली हो गई, वह बिल्ली के साथ चल दिया। रास्ते में उन्हें एक चूहा मिला। उसने पूछा, बिल्ली मौसी, बिल्ली मौसी कहाँ चली? बिल्ली बोली, तीर्थ करने। चूहे ने पूछा, गले में यह क्या है? बिल्ली ने कहा, कंठा। चूहे ने कहा, चूहे ने फिर पूछा, क्या मैं आपके साथ चल सकता हूँ? बिल्ली बोली, बेशक चलो, तीर्थ करोगे तो तुम्हें भी पुण्य मिलेगा। अब चूहे ने होले से पूछा, लेकिन मौसी आप हमें मारकर खा तो नहीं जाओगी ना? बिल्ली तुरंत बोली, राम राम राम, भला अब मैं किसी की हत्या कैसे कर सकती हूँ? मैं तो अब शाकाहारी हूँ, सिर्फ घास फूस खाती हूँ और प्रभु के गुण गाती हूँ। यह सुन चूहा भी बिल्ली के साथ चल दिया।
आगे बढ़ने पर रास्ते में उन्हें एक मोर मिला। उसने पूछा, बिल्ली मौसी बिल्ली मौसी कहाँ चली? बिल्ली मौसी, बिल्ली बोली, तीर्थ करने। मोर ने पूछा, गले में क्या है क्या है? बिल्ली ने कहा, कंठा। मोर ने पूछा, क्या मैं भी आपके साथ चल सकता हूँ? बिल्ली ने कहा, नेकी और पुछ पुछ, तीर्थ करने से तुम्हें भी पुण्य में हिस्से, हिस्सेदार बनोगे। अब मोर ने भी धीरे से अपनी शंका जताई, लेकिन मौसी आप हमें मारकर खा तो नहीं जाओगी? बिल्ली बोली, राम राम राम, भला मैं अब किसी के प्राण कैसे ले सकती हूँ? मैं तो सिर्फ राम नाम जपती हूँ और तीर्थ तीर्थ घूमती हूँ। मोर भी बिल्ली के साथ चल दिया। चलते चलते सब एक मंदिर के पास पहुँचे। शाम ढल चुकी थी, इसलिए सब मंदिर में ही ठहर गए। कबूतर, मोर और चूहा तो रास्ते में ही दाना चुगते खाते आए थे, लेकिन बिल्ली भूखी रही थी क्योंकि उसने सन्यासिनी का चोला पहन रखा था। सबके सामने वह मांस मछली कैसे खाती? वह तो मौके की तलाश में थी ताकि सबका कलेवा कर सके। उसने पहली चाल चली। उसने अपने साथियों से कहा, तुम सब मंदिर में सो जाओ, मैं बाहर सोऊंगी और पहरा दूंगी। उसने सोचा था कि जब सब सो जाएंगे तब वह बारी बारी से उनको खा जाएगी। आधी रात हो चुकी थी, सभी घोड़े बेचकर सो रहे होंगे। सोचती हुई जब वह दबे पांव अंदर आई तो क्या देखा, सब जाग रहे थे। सबके मन में थोड़ा डर पहले से ही था। अब बिल्ली क्या करती? उसने चाल बदली और कड़क कर कबूतर से कहा, तुम दीदी किसे दिखा रहे हो? कबूतर घबरा कर बोला, किसी को नहीं बिल्ली मौसी, ये दीदे तो यूं ही खुले रहे हैं। फिर बिल्ली ने कड़क कर मोर को डांटा, तुमने सिर पर यह कलगी किस लिए लगाई है? ये देखो कितनी सुंदर सुंदर पिक्चर है। तो क्या है, कलगी किसके लिए लगाई है? मोर भी घबरा कर बोला, मैंने नहीं लगाई बिल्ली मौसी, यह तो अपने आप ही निकल आई है। अब बारी चूहे की थी। बिल्ली गरजी, तुम किसे देखकर मूछों पर ताव दे रहे हो? सीना चौड़ा करके चूहा गरजा, सो चूहे मारकर बनी ढोंगी सन्यासिन को देख मैं ठेंगा भी दिखा रहा हूँ। यह सुनकर बिल्ली आग बबूला हो उठी। जैसे ही वह चूहे को मारने के लिए लपकी कि चूहा बिल में घुस गया, कबूतर उड़कर छत पर जा बैठा और मोर बाहर भाग गया। बिल्ली मौसी मुंह बाएं देखती ही रह गई। धन्यवाद।